हेलो अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, दिस इज़ अनस कमाल और आप देख रहे हैं Pakistan Strategic Forum का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। कल Pakistan Air Force की एक ऑफिशियल पीआर आई 25 दिसंबर के हवाले से, और उस वीडियो के अंदर Pakistan Air Force ने बड़ी ही कुछ इंटरेस्टिंग अपनी रीसेंट इंडक्शंस दिखाई हैं, तो उन्हीं को डिस्कस करते हैं और आपको उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। ये जो पिक्चर आप अपने सामने देख रहे हैं, ये Pakistan Air Force की जो पीआर की ऑफिशियल वीडियो आई है उसके अंदर से ये पिक्चर ली गई है। तो हम आपको बारी-बारी तमाम एयरक्राफ्ट जो हैं वो आइडेंटिफाई करके देते हैं। हम लेफ्ट से शुरू करेंगे और राइट की तरफ जाएंगे। तो लेफ्ट में सबसे पहले जो सबसे पीछे जहाज खड़ा हुआ है वो सी वन थर्टी है। एग्जैक्टली कौन सा वेरिएंट है ये तो आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता। सी वन थर्टी से अगले कॉलम में आए तो लेफ्ट पे आपको बीच क्राफ्ट नजर आएगा जो कि एक वीवी, जो कि एक वीवीआईपी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। इसके बाद अगर थर्ड कॉलम में आए तो सबसे पहले ए डब्ल्यू वन थ्री नाइन है जो कि बहुत ही एडवांस हेलीकॉप्टर है और मेनली इसको सर्च एंड रेस्क्यू पर्पसेस के लिए Pakistan Air Force में यूज किया जाता है। ए डब्ल्यू वन थ्री नाइन के साथ अगर देखें तो एफ सेवन पी जी खड़ा हुआ है और उसके साथ Akinci UCAV खड़ा हुआ है जो कि Pakistan Air Force ने टर्की से प्रोक्योर किए हैं। अगर हम थर्ड कॉलम में आए तो सबसे पहले Pakistan Air Force का स्पीयर हेड J-10C खड़ा हुआ है और थर्ड कॉलम के नीचे अगर देखा जाए तो Pakistan Air Force का सेकंड स्पीयर हेड एफ सिक्सटीन ब्लॉक फिफ्टी टू खड़ा हुआ है, उसका सी वेरिएंट यानी कि सिंगल सीट वेरिएंट। अब अगर हम मिडल में आ जाएं तो सबसे ऊपर I L seventy eight air to air refueller खड़ा हुआ है जो कि पाकिस्तान के पास चार हैं इस वक्त और एयर टू एयर रिफ्यूलिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं और स्ट्रेटेजिक लिफ्टिंग भी ये एयरक्राफ्ट कर सकते हैं। उसके नीचे सैप टू थाउजेंड ई आर आई खड़ा हुआ है जो कि एक एवैक्स का तैयारा है। अगर सैप के नीचे देखा जाए तो J F seventeen Thunder block three खड़ा हुआ है और जे एफ सेवनटीन थंडर के जो नीचे खड़ा हुआ है उसके बारे में हम थोड़ी देर में बाद में बात करेंगे। अब अगर हम मोस्ट राइट के ऊपर आ जाएं तो एयरबस ए थ्री वन नाइन एयरक्राफ्ट हमें नजर आता है पार्क हुआ हुआ और ये वो एयरक्राफ्ट है जो Pakistan Air Force ने रिसेंटली प्रोक्योर किया है। अगर हम ए थ्री वन नाइन के नीचे देखें तो मिराज हमें पार्क हुआ हुआ नजर आता है जो कि Pakistan Air Force का है। मिराज के बिल्कुल सामने सऊदी एयरफोर्स का एफ फिफ्टीन एस ए पार्कड है। सऊदी एयरफोर्स के एफ फिफ्टीन एस ए के बिल्कुल नीचे टर्किश एयरफोर्स का एफ सिक्सटीन खड़ा हुआ है और ये मोस्ट प्रोबेबली ब्लॉक फोर्टी है। एफ सिक्सटीन के अगर बिल्कुल पीछे देखा जाए तो Pakistan Air Force का TB-II ड्रोन पार्कड है जो कि पाकिस्तान ने अगेन टर्की से प्रोक्योर किया है।
और TB-II के बिल्कुल पीछे अगर हम देखें तो DA-20 फाल्कन, जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का जहाज है, यानी कि जैमिंग करता है Pakistan Air Force का, वो पार्क्ड है। अब चलते हैं कि JF-17 Thunder के आगे एग्जैक्टली कौन से तीन छोटे-छोटे ड्रोन्स खड़े हुए हैं, वो क्या चीज है। मैं आपको ये बता दूं कि जो तीन ड्रोन्स आपको नजर आ रहे हैं ये बेसिकली किलर ड्रोन्स हैं। ये बायरक्तर के बने हुए हैं, यानी टर्किश हैं, और इनका नाम है Yiha-III। इसको Y3 भी कहा जाता है। ये जो किलर ड्रोन्स हैं ये AI बेस्ड हैं और ये लीथल पेलोड कैरी करते हैं, यानी कि ये बेसिकली एम्यूनिशन कैरी करते हैं और अपने टारगेट को स्ट्राइक करते हैं। ये मोर एडवांस्ड फॉर्म है लॉटरिंग एम्यूनिशन की या कामिकाजी ड्रोन की, बिकॉज कामिकाजी ड्रोन या लॉटरिंग एम्यूनिशन जो होता है वो जब फ्लाई कर जाए तो वो वापस नहीं आ सकता, वो अपने जाके टारगेट को या तो स्ट्राइक करता है या वहां पे जाके अगर टारगेट ना मिले तो डिस्ट्रॉय हो जाता है। बट इसके केस के अंदर, इसके अंदर टर्मिनल गाइडेंस है और ये ऑटोनोमसली फ्लाई करता है, अपने टारगेट को एक्वायर करता है, अगर टारगेट को स्ट्राइक करना हो तो स्ट्राइक करता है, नहीं तो वापस आके लैंड भी कर सकता है। और बाय द वे मैं आपको यहाँ पे ये बता दूं कि जो Yiha-III है या Y3 है, जिसको हम किलर ड्रोन कह रहे हैं, ये बेशक टर्किश कंपनी बायरक्तर का है, लेकिन ये पाकिस्तान के अंदर नेस्टैप के अंदर भी इसको बनाया जाता है। और जो ये पर्टिकुलर पिक्चर जिसको हमने आपके सामने डिस्क्राइब और डिस्कस किया है, ये बेसिकली इंडस शील्ड 2023 से आई है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जो ये ऑफिशियल PRI है, इसके एंड में जो एक ड्रोन जिसकी तस्वीर आप देख रहे हैं वो Wing Loong-II है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर Pakistan Air Force ने अपनी जितनी भी मेजर इंडक्शंस हैं, खासतौर पे 2023 के अंदर या 2020 के बाद की जो इंडक्शंस हैं वो दिखाई हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। This is Anis Kamal signing off from Pakistan Strategic Forum's YouTube channel. Till then take care, stay blessed. Pakistan जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, सबसे पहले पाकिस्तान। Thank you.